हेलो बच्चों, वेरी वेरी गुड इवनिंग। आप सबको पता है कि शाम सात बजे से इस समय हाई स्कूल का नया बैच चल रहा है, अप्रैल दो हज़ार बाईस से, है ना? तो आज आपका अध्याय बारह होगा, चैप्टर नंबर बारह। देखो बच्चों, पहला अध्याय में हमने 1.2 तक खत्म कर दिया। उसके बाद मैंने कहा था कि आपको चैप्टर 10 के ऊपर के जो चैप्टर हैं, चैप्टर 11, 12, 13, 14, 15, इनको पहले करवा देंगे, फिर हम शुरू से पढ़ाएंगे। ऐसा करने का बहुत बड़ा कारण है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं और इनको समझना जब आपका माइंड फ्रेश है स्टार्टिंग में ज़्यादा आसान होगा। चैप्टर का नाम है वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। स्क्रीन पर आप देख रहे हो ना, चैप्टर नंबर बारह, कक्षा दस एनसीईआरटी। चलिए सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं। जैसा चैप्टर का नाम है कि वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, यानी इसमें कुल मिला के हम जो लोग पढ़ेंगे वो सर्कल पर आधारित सब कुछ कहानी पढ़ने वाले हैं। तो पहले सर्कल का बेसिक कॉन्सेप्ट इंट्रोडक्शन के रूप में आप देख लीजिए, उसके बाद फिर हम अभ्यास के क्वेश्चन पे चलेंगे, ठीक है, ईमानदारी से। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं। स्क्रीन पर बच्चों आपको देखिए कुछ दिख रहा है जिसे कहते हैं वृत्त यानी सर्कल। अब इसके कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, अंग हैं, जिन्हें हम यहाँ पर सीखेंगे। और जैसा सबसे पहला आप देख रहे हो डायमीटर। याद रहे ये क्लास हिंदी मीडियम होगी, ऐसा नहीं कि सब इंग्लिश में होगा, लेकिन हिंदी इंग्लिश मिला के होगा क्योंकि इसमें सीबीएसई और दिल्ली बोर्ड के बच्चे भी होते हैं, है ना। तो डायमीटर को क्या बोलते हैं भैया? डायमीटर को बोलते हैं बाबू व्यास। ये व्यास क्या होता है? कोई भी जो सर्कल होता है ना, उसके बीचों बीच में एक सेंटर होता है जिसे केंद्र बोलते हैं। हम्म? और जो ये चारों तरफ आप देख रहे हो ना, इसे परिधि बोलते हैं, सरकमफ्रेंस, ठीक है। ये जो पथ आप देख रहे हो जहां हमारा पेन चल रहा है, ये सरकमफ्रेंस है, परिधि जिसे बोलते हैं, पूरा चारों तरफ। तो अगर कोई लाइन इस केंद्र को टच करते हुए, ऐसे टच करते हुए इस परिधि को इस तरफ से उस तरफ तक मिलाती है, यानी एक छोर से दूसरे छोर तक कनेक्ट करती है, तो वो लाइन डायमीटर यानी व्यास कहलाती है, ठीक है। और इस जो सेंटर का वाला पार्ट है बीच में ओ, इससे जो भी रेखा यहां पर आके टच करती है, यानी परिधि पर टच करती है, क्या बोला मैंने, कुछ समझ में आया? परिधि से सेंटर को जो रेखा टच करती है, चाहे वो किसी भी दिशा में, चाहे वो इसको ले लो, मान लो इसको क्यू मान लिया तो ओ क्यू या ओ बी या ओ ए, या इधर को एक मिला लो सी मान लो ओ सी, ये सभी रेडियस यानी त्रिज्याएं कहलाती हैं, ठीक है, याद रखना। हम्म, तो यहां से एक आपको पॉइंट मिल रहा होगा कि ए बी इतनी बड़ी रेखा है, हमने कहा कि ओ ए और ओ बी त्रिज्या है, यानी आधा आधा बट रहा है ना, बट रहा है ना, तो हम कह सकते हैं जो व्यास होता बाबू वो त्रिज्या का क्या होता, दूना होता है। अगर व्यास यानी डायमीटर को डी से डिनोट करें, त्रिज्या को आर से, तो डी इक्वल होता है टू आर, यानी व्यास बराबर दो गुणे त्रिज्या, ये होता है, ठीक है, क्लियर।
अगला पॉइंट है एरिया ऑफ सर्कल, यानी वृत्त का क्षेत्रफल। ध्यान देना, मैं हिंदी में भी बता रहा हूँ, घबराना नहीं कि इंग्लिश में लिखा है, ठीक है। और जो नाम के लिए परेशान है बच्चे, उनसे निवेदन है बेटा पढ़ाई पे ध्यान दो, सिर्फ नाम नहीं बोलेंगे, ठीक है। रोज क्लास में जुड़ोगे, लास्ट में सबका नाम बोलेंगे। चुपचाप पढ़ाई करो, पढ़ना है तो नहीं भाग जाओ यहाँ से, बस अब यही बोलूंगा। ईमानदारी से पढ़ लो, जिंदगी में कुछ कर लो, मेरा नाम लो, मेरा नाम लो, उसमें कुछ मिलता नहीं है। हाँ, कमेंट में हाँ भाई फलाने जुड़ गए हैं, हाँ फलानियों पढ़ रही है, मैं पढ़ रही तो पढ़ रही ना, पढ़ो ना। चलो, वृत्त का क्षेत्रफल हमने आपको बताया था कि किसी भी आकृति का, यानी किसी भी बंद आकृति का जो घेरा हुआ उसके अंदर का संपूर्ण पार्ट होता है वही उसका क्षेत्रफल होता है। जैसे अगर हम दिखाने के लिए एक सर्कल और बना दिए आपको, तो इसके अंदर ये जो जगह है, स्पेस है, ये जितना भी ना, ये इसका क्या है, एरिया है। जैसे हम कमरे में हैं, कमरे में चारों तरफ दीवारें हैं, तो कमरे में जो जगह है जहाँ पर हमारा बेडरूम, ओ सॉरी बेड है, टेबल है, कुर्सी है, मेज है, गैस है, सिलेंडर है, जूता चप्पल लोटा टठिया जो रखा है, वो सब कमरे के एरिया में ही रखा है, समझ रहे हो ना। तो वैसे वृत्त में क्या होगा, इसके द्वारा जितना घेरा गया संपूर्ण क्षेत्रफल है वो क्या होता है वृत्त का, सॉरी जितनी जगह होती है वृत्त का क्षेत्रफल होता है। तो इसमें कुल मिला के आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, सिर्फ फार्मूला रख लेना है, pi r square, pi r square, r मतलब त्रिज्या, त्रिज्या का स्क्वायर कर देते हैं बस। इससे ज़्यादा आपको इसमें कुछ समझना ही नहीं है, बस आपको वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र याद रखना बस। अगला है सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल, यानी वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि, हिंदी में इसको परिधि बोलते हैं, याद रखना, ठीक है, सर्कमफ्रेंस को परिधि बोलते हैं। ये क्या होता है, इसको कहीं भी अगर आपको निकालना है तो टू पाई आर इसका फार्मूला होता है, यानी आर को पाई के साथ मिला के दोगुना कर दें, ठीक है। यानी ये जो चारों तरफ, ऐसे समझ लो कि कोई बंदा अगर ए पर खड़ा है और ए से चलता हुआ वैसे ऐसे गया, ऐसे ऐसे गया, ऐसे ऐसे बी पर पहुंचा, फिर चलता हुआ चलता हुआ चलता हुआ फिर से ए पर आ गया, तो वो जितना दूरी तय किया उसका मतलब क्या है, वृत्त की परिधि। समझ में आया? समझते चलिए, इंट्रोडक्शन पार्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये सिर्फ हाई स्कूल kaksha 10 के लिए नहीं, ये सब के लिए है। अगर आप टेट की तैयारी कर रहे हैं, सी टेट की कर रहे हैं, एसएससी बैंक रेलवे कुछ भी कर रहे हो, आप बीटेक एमटेक कुछ भी कर रहे हो, ये इंट्रोडक्शन पार्ट सब में वही होता है। ऐसा नहीं है कि बीटेक वालों में जो वृत्त की त्रिज्या होती है वो व्यास की नानी होती है, नानी मौसी नहीं होती है, उसमें भी व्यास की आधी ही होती है त्रिज्या, दूना नहीं होता है। समझ रहे हो ना? हम्म। एसएससी सीजीएल वाले अगर स्टूडेंट इस क्लास को पढ़ेंगे तो उनके क्लास में भी वृत्त में जो परिधि है वो इसी रेखा को बोलेंगे। ऐसा नहीं है कि एसएससी वालों में त्रिज्या को परिधि बोलेंगे। जो कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट है मैथ में, हर जगह हर सिचुएशन में ईमानदार और वफादार होता है, कभी बदलता नहीं है। इसलिए सबके लिए क्लास है, कभी चेंज नहीं होने वाला, ठीक है। चलिए ये हो गया। अब क्या करना है?
इतना तो आप लिख लीजिए। अब हम एक दूसरे सेक्टर में चलेंगे, इसमें एक दूसरा डिपार्टमेंट कुछ नया दिखाएंगे। जल्दी लिखिए, मैं छुप जाता हूं। चलो स्क्रीनशॉट ले लीजिए बहुत जल्दी, फास्ट। और हाँ, इनके अगले पार्ट्स और अन्य Videos के लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक करिए। अगर आप यूट्यूब पर देख पा रहे हैं pvrstudy के चैनल पर, तो आप डिस्क्रिप्शन चेक करिए, उसमें लिंक दी है। देखिए अगला है एरियाज ऑफ सेक्टर। सेक्टर तो आपने सुना होगा, कहते हैं भाई फलाने सेक्टर में रहते हैं, हम्म, सेक्टर ए में रहते हैं, सेक्टर बी में। सेक्टर मतलब होता है एक प्रकार एक पार्ट, जैसे कोई बड़ा एरिया है उसको सेक्टर में बांट देते हैं, कहते हैं भाग भाग में, है ना। तो वृत्त के जो भाग होते हैं उनको समझते हैं कैसे। आ, अब इनकी कहानी खत्म होती है। अब यहाँ पर समझो, देखो ध्यान से देखना, हाँ देखना मगर प्यार से, और इतना ही प्यार से देखना कि क्लास भी समझ में आती रहे, नहीं तो प्यार होता रहे। हाँ ये ऐसे, ये क्या है, अभी सर्कल के दो पार्ट हो गए, एक पार्ट तो ये हो गया जो इसके, इसके अंदर का है, एक बाहर वाला है। हम्म, तो भैया बाबू इसको क्या बोलते हैं, माइनर सेक्टर बोलते हैं, माइनर सेक्टर। हिंदी में इसको बोलते हैं लघु भाग, ठीक है। हिंदी वाले जान लो बहुत करे परेशान होते हैं, वो ये तो बड़ा इंग्लिश बोल रहा है मास्टर बाज। लघु भाग बोलते हैं, घा घा पार घातक घमला, हाँ लघु भाग। इसको बोलते हैं मेजर पार्ट, मेजर सेक्टर, हाँ जिसे दीर्घ, ए भाई रुक जा, लिपो पोतो लेकिन लिखो सही, दीर्घ भाग बोलते हैं, ठीक है, क्लियर। अब साथियों इन पर आधारित क्वेश्चन आते हैं, तो इनकी गुणा गणित कुंडली तो हमें खंगालनी पड़ेगी ही। चलिए देख लेते हैं। आ, इसमें क्या पढ़ना है। हाँ पहले तो एरिया ऑफ माइनर सेक्टर, यही ना टॉपिक पॉइंट यही था। तो इसमें एरिया ऑफ सेक्टर है ना, पहले माइनर और मेजर दोनों का अलग अलग निकालते हैं। आ, कैमरा डिस्चार्ज, एक मिनट, चलिए देखिए एरिया ऑफ माइनर सेक्टर, ध्यान दीजिए, इंग्लिश वाले लिख लेंगे area of minor sector, Hindi वाले लिख लेंगे लघु भाग का क्षेत्रफल। देखो लघु भाग का मतलब ये सिर्फ इतने पार्ट की बात हो रही है जितना आपको दिख रहा है। हुँ? अगर ये एंगल थीटा है, समझना, तो भैया हो आपने सुना होगा, कहते हैं ना आ, हमने कैमरा लिया वो 360 घूम जाता है। 360 घूमने का मतलब हमारी खोपड़ी इधर है तो हम ऐसे घूमे, फिर ऐसे घूमे, फिर ऐसे घूमे और फिर वहीं आ गए। इसका मतलब 360 घूमना होता है। तो ये 360 है ना पूरा पूरा, है ना। और अगर इसमें से थीटा निकल गया तो बाबू भैया हो ये इतना टोटल क्या बनेगा आपका, 360 माइनस थीटा क्या बनेगा, 360 माइनस थीटा बनेगा ना, बनेगा ना। समझो फिर फिर माइनर जो सेक्टर है ना उसका एरिया निकालेंगे तो क्या होगा, इसमें से थीटा लेंगे।
और टोटल कितना था? 360 इंटू इसका जो क्षेत्रफल होता है वृत्त का, उससे गुणा कर देंगे पाई आर स्क्वायर. ये हो गया आपका लघु भाग का क्षेत्रफल या माइनर पार्ट का एरिया, ओके। अगला भी हिंदी में ही लिख देते हैं, इंग्लिश वाले लिख लेंगे सुन के। दीर्घ भाग का क्षेत्रफल, ये इंग्लिश में हो गया, हिंदी में। इंग्लिश वाले लिख लेंगे एरिया ऑफ मेजर सेक्टर, इस टाइटल को इंग्लिश में लिख लो, area of major sector, okay. इसमें भी वैसे कोण को लेंगे, 360 माइनस थीटा है, अपान टोटल 360 था, इंटू जो वृत्त का क्षेत्रफल है उससे गुणा कर देंगे। ये हो गया आपका भैया, हो गया ना। अब इसमें जो पॉइंट आते हैं, आज टाइम बहुत कम है, इंट्रोडक्शन का एक और पार्ट आएगा, ठीक है। तो उसमें हम आपको दिखाएंगे कि जो माइनर आर्क, आर्क जिसे हिंदी में चाप बोलते हैं, हाँ? माइनर आर्क और मेजर आर्क क्या होता है, उसे कैसे लिखते हैं, ये सारा डिटेल हम आपको नेक्स्ट इंट्रोडक्शन पार्ट में दिखाएंगे। आज बहुत कम समय है, बड़ी व्यस्तता के कारण छोटी सी क्लास हो रही है, उसके लिए माफी चाहते हैं, लेकिन हाँ अगला क्लास जरूर देखना ईमानदारी से, पूरा मैथ समझ में आएगा एकदम डिटेल में। कमेंट करके बताना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना चाचा लोग, बुरा लगे तो सॉरी, लेकिन सब्सक्राइब करके जाना और पढ़ते रहना मस्त, बिल्कुल कोचिंग ट्यूशन की जरूरत नहीं मैथ में, पूरे मैथ में पूर्णांक मिलेंगे, लेकिन ईमानदारी से समझना, मेहनत करना। मैं एक बार पढ़ाऊंगा, तुम तीन बार पढ़ना, तभी कुछ होने वाला है। ऐसा नहीं कि हम पढ़ा दिए तुम छाप लिए और मुँह छांट के घूम रहे हो, नहीं, पढ़ना और रिवीजन करना। मिलते हैं अगली क्लास में।